देश की अब तक की सबसे लंबी रिवर क्रूज यात्रा गंगा विलास यहां से रवाना हो गई है हम आपको दिखाना चाहेंगे यह गंगा विलास क्रूज है जिसको आज पीम मोदी ने वर्चुली रूप से हरी जंडी दिखा कर रवाना किया है खुद इस रवीदास घाट पर सीम योगी मौजूद थे सीम योदगी की मौजूदगी में इस क्रूज को रवाना किया गया है पीम मोदी ने हरी जंडी दिखाई है और साथ ही साथ कई यहां सांस्कृतिक कारिक्रम आयोजित किये गए थे हम आपको दिखाना चाहेंगे इस रवीदास घाट पर हजार कि संख्या में जो लोग थे उनकी मौजूदगी में इस क्रूज को रवाना किया गया और साथ ही साथ यहां कई तरह के सांस्कृतिक कारिक्रम आयोजित किये गए थे हमारे साथ यहां पर कुछ इस्थानी लोग भी है हम उनसे भी बात करना चाहेंगे कि कि किस तरह का उसार जिस तरीके कि यह क्रूज को आज रवाना किया पीम मोदी ने खुद हरी जंडी दिखा कर तो कितना उसा था इस्थानी होने के नाते देखे काशी में जो एक परेटन को लेकर करांती आई है और शाथ में काशी शेव विश्व की सबसे दूरी तैय करने वाली कुरूज का संचालन हुआ है यहाँ वास्तों में काशी के साथ पूरे भारत के लिए विश्व को एक संदेश है कि भारत आज पोटेंसियल रखता है आज क्रूज टूरिजम में मायने रखता है और आज हम बदलते भारत की बदलती तस्वीर के बीच में हम क्रूज टूरिजम में प्रवेश कर गये हैं हमारे पास धरोवर होती थी, हमारे पास सांस्किती विराशत होती थी, लेकिन क्रूज टूरिजम विक्सित भारत का एक अदबुत परिचे है प्रधान मंतर जी के दुवारा, जो कि विराट काशी को बनाता है देवी ओर नव्यर। करेंगे, विपनमिस्रा पंजाब के स्री टीवी वारांसी, को दुद लारा है झाना स्विजयन परियो करेंगे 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 शेयर करेंगे धन्यवाद करेंगे करेंगे